स्टूडेंट सबसे पहले तो समझना ये जरूरी कि Imperative Sentences होते क्या हैं, सही है। तो Imperative Sentence बहुत ही आसान है स्टूडेंट। ऐसे सेंटेंस जिसके थ्रू हम क्या करते हैं, किसी को कोई ऑर्डर देते हैं, जिसकी मदद से किसी को कोई एडवाइस देते हैं या किसी से कोई रिक्वेस्ट करते हैं, तो वो होते हैं सारे के सारे Imperative Sentences। क्लियर स्टूडेंट, है ना? हम्म। जैसे कि, और इसकी एक खासियत क्या होती है इन सेंटेंसेस की, always start with the base form of verb. जो वर्ब है उसकी बेस फॉर्म से हम स्टार्ट करते हैं। जैसे आप ऑर्डर दे रहे हो तो ऑर्डर देने का मतलब क्या, कुछ करने के लिए तो ऑर्डर दे रहे हो, यहाँ जाओ, इधर आओ, दरवाजा बंद कर दो, विंडो खोल दो, इस टाइप से ऑर्डर देने का मतलब है किसी से कुछ करवा रहे हैं हम, सही है। एडवाइस देने का मतलब भी किसी से कुछ, किसी को कुछ करने की सलाह दे रहे हैं। रिक्वेस्ट का मतलब भी है कि आप कुछ कर दो, तो कहीं ना कहीं हम किसी से कुछ एक्शन करवाने की बात यहाँ पर करते हैं, सही बात है स्टूडेंट। और जब किसी से हम कोई काम करवाते हैं स्टूडेंट, कोई ऑर्डर देते हैं या एडवाइस या रिक्वेस्ट, तो हम क्या करते हैं, सेंटेंस का स्ट्रक्चर क्या होता है, सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता है सबसे पहले तो जो मेन वर्ब है वो बोल दो, और प्लस जो बची हुई चीजें, चीजें है वो बोल दो। यहाँ सब्जेक्ट गायब होता है स्टूडेंट। लेकिन एक और खास बात है कि बिना सब्जेक्ट के कोई सेंटेंस पॉसिबल नहीं हो सकता स्टूडेंट, है ना। बिना सब्जेक्ट के कोई सेंटेंस सही नहीं हो सकता। लेकिन इनको तो ऐसे ही बोलते हैं, जैसे कि गो देयर, वहाँ जाओ, ओपन द डोर, दरवाजा खोल दो, take this medicine twice a day, twice a day मतलब दिन में दो बार लो इस मेडिसिन को, कीप क्वाइट, शांत रहो, वर्क हार्ड, कड़ी मेहनत करो, प्लीज हेल्प मी, मेरी सहायता करो, सही बात है ना। तो इन सेंटेंस में सब्जेक्ट कौन है स्टूडेंट? सब्जेक्ट वो है स्टूडेंट जिसको हम ये काम बता रहे हैं, सही बात है ना। तो सब्जेक्ट है कौन? जो इस काम को करेगा, है ना। हम जिसको बता रहे हैं वही तो हमारा सब्जेक्ट है, वही तो इस काम को करेगा। सब्जेक्ट मतलब क्या, जो है जाने का काम करेगा, जो ओपन करने का काम, जो लेगा मेडिसिन, वही। यहाँ पर कीप क्वाइट जिसको हम शांत रहने के लिए कह रहे हैं, है ना। Work hard, please help me, है ना। तो यहाँ सब्जेक्ट क्या है, जो हमें सुन रहा है, जो लिसनर है, सही बात है स्टूडेंट, जो हमें सुन रहा है, मतलब कि सब्जेक्ट होता है यू, जो हमें सुन रहा है वो क्या है, यू ही तो है। बात को समझो, गो देयर का मतलब क्या है, यू गो देयर, बात को समझ रहे हैं। ओपन द डोर का मतलब क्या है, यू ओपन द डोर, मतलब जो हमें सुन रहा है। तो यहाँ पर यू लिखते नहीं है, ये अंडरस्टूड होता है स्टूडेंट, ये ऑलरेडी क्या होता है, अंडरस्टूड होता है, पता है कि बात किसे कही जा रही है, है ना। इन सेंटेंस को आप किसी अकेले कमरे में खड़े होकर को तो नहीं बोल सकता ना स्टूडेंट, ऐसे अकेले कमरे में खड़े होकर मैं बोल सकता हूँ ओपन द विंडो, नहीं स्टूडेंट, मुझे कोई सुन ही नहीं रहा है तो कैसे हो पाएगा, है ना। तो जो लिसनर है वही यू होता है, यू, है ना, सही है, सेकंड पर्सन, और वही हमारा सब्जेक्ट होता है इस टाइप के सेंटेंसेस में। क्लियर है। अब यहाँ पर आपको एक चीज दिख रही होगी, सब में यहाँ पर यू लगा लो, सब में यू है, अंडरस्टूड है, लिखते नहीं उसको, वो अंडरस्टूड होता है, पता होता है ना। हम्म। तो यू गो देयर, तो ये सब्जेक्ट हो गया यू, गो क्या है आपका? मेन वर्ब है, और देयर यहाँ पर ऑब्जेक्ट नहीं है स्टूडेंट, है ना। देयर मतलब वहाँ जाओ, ये एडवर्ब ऑफ प्लेस है स्टूडेंट, सही है, बात को समझना। ओपन द डोर, यू तो सब्जेक्ट होता ही है, है ना। ओपन क्या है आपकी? मेन वर्ब है। यू ओपन व्हाट, वर्ब से व्हाट का रिप्लाई क्या होता है? ऑब्जेक्ट होता है, और व्हाट का रिप्लाई डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है। You open what the door, तो ये हो गया आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट वर्ब से व्हाट का रिप्लाई। जैसे कि टेक व्हाट दिस मेडिसिन, ये आपका ऑब्जेक्ट हो गया टेक वर्ब का। हम्म? अब ट्वाइस अ डे मतलब ये बता रहा है कितने बार लेनी है, है ना, एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी, ये लेने का काम कितने बार करना है, तो ये भी एक एडवर्ब है ना। ये थोड़ा सा बता रहा हूं, इसकी जानकारी ये भी पता चलेगा। कीप क्वाइट, कीप एक वर्ब है, कीप क्वाइट शांत रहो, कैसे रहो? शांत रहो, तो यहाँ पर ये एडवर्ब है स्टूडेंट, ये ऑब्जेक्ट नहीं है। कीप व्हाट का रिप्लाई थोड़ी है, कीप हाउ कैसे रहना है? शांत रहना है, तो एडवर्ब ऑफ मैनर है वो। वर्क हार्ड, कैसी कड़ी मेहनत, कैसी मेहनत करनी? हार्ड, कड़ी मेहनत करनी, तो वर्क व्हाट नहीं, वर्क हाउ का रिप्लाई है। वर्ब से हाउ, व्हेन, वेयर, इस टाइप का जो रिप्लाई होता है वो एडवर्ब कहलाता है, है ना। और व्हाट और हुम का रिप्लाई ही ऑब्जेक्ट होता है। प्लीज मतलब यहाँ तो रिक्वेस्ट की जा रही है ना, हेल्प हुम मी, तो ये आपका ऑब्जेक्ट बन गया। अब दो ऑब्जेक्ट होते हैं तभी डायरेक्ट इनडायरेक्ट बोलना, इसको सीधा ऑब्जेक्ट बोल सकते हैं आप, हेल्प मी, है ना, सही है। तो आप यहाँ देख क्या रहे हैं, एक खास बात मैं आपको बताने वाला हूं, थोड़ा ऑब्जर्व करो। कुछ वर्ब है जिसके साथ ऑब्जेक्ट नहीं है, ये गो वर्ब का यहाँ पर ऑब्जेक्ट नहीं है, ओपन वर्ब का ऑब्जेक्ट है student, take what this medicine object है, कीप यहाँ पर ऑब्जेक्ट नहीं है, वर्क इस वर्ब का ऑब्जेक्ट नहीं है, हेल्प इस वर्ब का ऑब्जेक्ट है, सही बात है। और यहाँ पर जो रिक्वेस्ट करते हैं तो प्लीज वगैरह पहले लिख देते हैं, है ना, वर्ब से भी पहले, ठीक है ना, मेन वर्ब। तो यहाँ पर जो Imperative Sentences है दो टाइप से हो सकते हैं, एक तो ट्रांजिटिव वर्ब के साथ जिसके पास ऑब्जेक्ट है, जैसे कि ओपन हो गया, टेक हो गया, है ना, हेल्प हो गया, या फिर ऐसी वर्ब हो सकती जिसके पास कोई ऑब्जेक्ट नहीं है। तो दोनों टाइप के सेंटेंस को हम Passive voice में बदलेंगे। आपको थोड़ा अजीब लग रहा होगा, सर Passive voice में तो उन्हीं सेंटेंस को बदलते हैं जिस वर्ब के साथ ऑब्जेक्ट होता है, लेकिन इस वर्ब के साथ कोई ऑब्जेक्ट ही नहीं है तो Passive voice में कैसे बदलेंगे? बदलेंगे स्टूडेंट, बदल सकते हैं, उसका थोड़ा सा तरीका है, मैं आपको बताता हूं, है ना। जैसे गो देयर लिखा हुआ है, बात को समझना है ना, गो देयर और ओपन द डोर, इनको कैसे करेंगे वो समझते हैं ना। ये जो गो देयर लिखा है ना स्टूडेंट, हम क्या कर रहे हैं, ऑर्डर दे रहे हैं ना, गो देयर वहाँ जाओ, सही है। देखो अभी समझ में आएगा आपको।
तो यहाँ पर तो सर, यहाँ पर सब्जेक्ट तो वर्ब तो दिख रही सर, वर्ब दिख रही है, और सब्जेक्ट यहाँ पर कहीं ना कहीं यू है एक, और देयर क्या है आपका एडवर्ब है, ऑब्जेक्ट तो गायब है सर। इसलिए इस सेंटेंस को हम क्या मान के चलेंगे कि हम ऑर्डर दे रहे हैं तो इसको ऐसा नहीं लिख सकते क्या, आई ऑर्डर यू लिख सकते हैं कि नहीं, मैं तुम्हें आदेश देता हूँ, है ना। इसको ऐसा भी तो समझ सकते हैं, ये सेंटेंस एक्चुअली ऐसा है, आई ऑर्डर यू, ऑर्डर कौन दे रहा है, मैं दे रहा हूँ, सही बात है। हम्म, और इस काम को जो करेगा यू ही तो करेगा, वही तो सब्जेक्ट हुआ ना, यू गो देयर। तो I order you to, sorry student, I order you to go there. ये सेंटेंस एक्चुअली आप ऐसे बना सकते हैं, जब ऐसे बनाएँगे ना तब इसका पैसिव हो पाएगा। इसको ऐसे समझ लो आप, ये ऐसे मन में इमेजिन कर लो कि ये सेंटेंस ऐसा कुछ है, ताकि Passive voice बना पाओ, तब ये बन जाएगा आपका सब्जेक्ट आई, ऑर्डर बन गए, बन जाएगी आपकी मेन वर्ब अगर इसको ऐसा मान लेंगे तो, और यू बन जाएगा ऑब्जेक्ट स्टैंड। ऑब्जेक्ट की तो तलाश थी, जब तक ऑब्जेक्ट नहीं आएगा, जब तक सेंटेंस में ऑब्जेक्ट नहीं आएगा Passive voice तो बन ही नहीं पाएगा, और ये बची हुई चीजें हैं, सही बात है, है ना। अब इसका Passive voice आप बना सकते हो, कैसे बनाओगे, इस ऑब्जेक्ट को बना देंगे क्या, सब्जेक्ट बना देंगे, है ना। ये एक्टिव वॉइस है, ये भी एक्टिव वॉइस है, और ये भी एक्टिव वॉइस ही है स्टूडेंट, है ना। आप Passive voice कैसे बनाएँगे, इस ऑब्जेक्ट को बनाएँगे सब्जेक्ट, क्या बनाएँगे स्टूडेंट, सब्जेक्ट। तो यहाँ पर क्या लिख दोगे आप, यू, पहले है तो यू कैपिटल रहेगा, you are simple present tense में है ना, तो इज एम आर हम हेल्पिंग वर्ब के रूप में लेते हैं Passive voice में। यू आर ऑर्डर्ड, इसकी third form you are ordered, हमने पैसिव किया सिर्फ इतने पोर्शन का, इसका पैसिव किया, यू आर ऑर्डर्ड, सही है। ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना लिया और सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट। बाय मी, आई का बाय मी होता है, लेकिन Imperative Sentences में बाय लगाकर कोई चीजें नहीं लिखनी है, ये ध्यान में रखना। बाय मी, बाय देम, ये सब नहीं लिखना इस है ना, इसलिए हम बाय मी यहाँ पर नहीं लिखेंगे। You are ordered to go there, बस लिख दो टू गो देयर। आपको आदेश दिया जाता है कि आप वहाँ चले जाओ, आपको आदेश दिया जाता है वहाँ जाने का, टू गो देयर, वहाँ जाने का। I order you to go there, I order, ये sorry, you are ordered to go there, you are ordered to go there. Clear student, ऐसा है। तो ये तो तरीका ठीक है, इस वर्ब के साथ कोई ऑब्जेक्ट नहीं था, लेकिन जब ऑब्जेक्ट आ जाएगा ना तो दो तरीके से आपको पैसिव बनाना है। देखो समझ लेना, अब बात को समझते हैं स्टूडेंट, Passive voice बनाना स्टार्ट कर रहे हैं हम, है ना। अभी एक सेंटेंस देखा हमने और उस सेंटेंस में क्या था, गो देयर में कोई ऑब्जेक्ट नहीं था, लेकिन अगर ऑब्जेक्ट आ जाए, अगर मैं ऑर्डर दे रहा हूँ ओपन द डोर, तो यू तो सब्जेक्ट होता ही है, ओपन क्या आपका मेन वर्ब है यहाँ पर, और डोर क्या है, द डोर यहाँ पर ऑब्जेक्ट है। तो यहाँ पर हम दो तरीके से पैसिव बना सकते हैं। एक तो तरीका जो गो देयर में बताया था, you are ordered to open the door, बस कुछ नहीं करना, यू आर ऑर्डर या टू लगा देना, टू ओपन द डोर। एक पहला तरीका तो आप समझ गए, लेकिन दूसरा तरीका है ये, अगर ऑब्जेक्ट है तो इसको दो तरीके से बना सकते हैं, लेट के साथ भी या फिर जो अभी बताया you are order to open the door. लेकिन जिस वर्ब के साथ ऑब्जेक्ट नहीं है उसको एक ही तरीके से बनाना है। अगर एडवाइस दे रहे हैं तो you are advised to go there, अगर वहाँ जाने की एडवाइस दे रहे हैं तो you are advised to go there, you are suggested to go there, ऐसा भी बोल सकते हो, सही है ना। You are requested to go there, अगर रिक्वेस्ट कर रहे हो तो प्लीज गो देयर बोल दिए, तो उसका Passive voice क्या बनेगा, you are requested to go there, सही है ना। आप समझ लो, अगर ऑर्डर है तो ऑर्डर, एडवाइस, रिक्वेस्ट जिस तरीके से भी चेंज करना चाहो, लेकिन जब ऑब्जेक्ट आ जाए तो इस तरीके से चेंज करते हैं, लेट प्लस ऑब्जेक्ट, तरीका समझ लो। इसका मैं बनाने जा रहा हूं Passive voice, कैसे बनेगा, सबसे पहले लिखेंगे लेट, फिर क्या लिखेंगे ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट है तो ऑब्जेक्ट ही आएगा, लेट के बाद सब्जेक्टिव फॉर्म नहीं आती, ऑब्जेक्टिव फॉर्म आती है, objective form. Let the door, the door object है तो ऑब्जेक्ट को लिख लेता हूं लेट द डोर। फिर क्या है बी, तो बी लिख देता हूं। फिर है मेन वर्ब की we three, we three किसकी, मेन वर्ब की। मेन वर्ब क्या है यहाँ पर, ओपन। ओपन की थर्ड फॉर्म क्या होती है, ओपन्ड, है ना, O P E N E D, ये बन गया passive voice. Let the door be opened, दरवाजा खोल दिया जाए, सही है, let the door be opened, दरवाजा खोल दिया जाए। तो यहाँ पर ओपन द डोर को आप let the door be opened लिख सकते हो, ठीक है। अगर मैं लिख दूं क्लोज द विंडो, तो उसका Passive voice कैसे बनेगा, क्लोज द विंडो। चलो थोड़ा सा मिटा के मैं यहाँ पर समझ गया ना, देखो यहाँ पर लिखा है कुछ रूल, जिन वर्ब का ऑब्जेक्ट होता है उन्हें लेट का यूज करके भी पैसिव में बदला जा सकता है, कब, Imperative Sentences में, है ना। तो उसका स्ट्रक्चर है, ये मैंने एक एग्जांपल भी बताया। अब थोड़ी सी कर लेते बच्चों प्रैक्टिस, क्या कर लेते हैं, प्रैक्टिस कर लेते हैं। इस फॉर्मूले को भूलना नहीं है ना, लेट प्लस ऑब्जेक्ट वाले को। आपके सामने तीन सेंटेंस लिखे स्टूडेंट, है ना। अब पहला सेंटेंस है क्लोज द विंडो, ऑर्डर के साथ है। ओबे योर पेरेंट्स, एक एडवाइस दी जा रही है। प्लीज हेल्प मी, एक रिक्वेस्ट की जा रही, प्लीज से पता चल गया, ठीक है ना। हम्म, तो अब यहाँ समझना स्टूडेंट, एडवाइस और रिक्वेस्ट, यहाँ पर भी देखो ना, ओबे मतलब बात को मानना, ओबे मतलब क्या होता है, आज्ञा का पालन करो किसके, अपने पेरेंट्स की। तो ओबे वर्ब का यहाँ पर ऑब्जेक्ट है। प्लीज हेल्प एक वर्ब है और इसका यहाँ पर ऑब्जेक्ट है। वैसे ही क्लोज व्हाट द विंडो, यहाँ भी इसका ऑब्जेक्ट है, है ना, ये वर्ब थी। अब बात को समझना आप लोग, लेट वाला जो फॉर्मूला ये किस केस में लगाना है, ओनली ऑर्डर के केस में लगाना है। कहाँ लगाना है, ऑर्डर के केस में, और ऐसे ऑर्डर के केस में जहाँ पर आपके पास ऑब्जेक्ट हो। बाकी ऑब्जेक्ट तो यहाँ भी है पर ये एडवाइस है, ऑब्जेक्ट तो यहाँ भी ये तो रिक्वेस्ट है, तो यहाँ लेट वाला फॉर्मूला आपको नहीं लगाना। ये किसके साथ लगाना है, ऑर्डर के साथ, जो कि ऑब्जेक्ट वाली वर्ब के साथ आप ऑर्डर दे रहे हैं तभी आपको लगाना है, सही है। तो इसको Passive voice में चेंज करें, मान लो क्लोज द विंडो, तो इसको दो तरीके से बना सकते हो। You are ordered to close the window, ठीक है student, you are ordered to, you are ordered to close the window, ये एक तरीका है। या फिर ऐसा भी तो बना सकते हो, let, let the window be closed, ऐसा ही बना सकते हो इसको, लेट, फिर यहाँ पर ऑब्जेक्ट द विंडो, फिर बी, फिर थर्ड फॉर्म इसकी क्लोज की closed, let the window be closed, इसको ऐसा भी बना सकते हो। दो तरीके हैं इसके, लेकिन इसको एक एक ही तरीके से बनाना है। ओबे और पेरेंट्स को क्या लिखोगे, यू आर एडवाइज्ड, देखो इसको क्या लिखोगे आप, एक ही तरीका इसका, लेट यहाँ पर नहीं लगाना है, you are advised to obey your parents, advice दे रहे हैं। या फिर ऐसा शुड के साथ भी बना सकते हो, शुड का यूज करके इसको ऐसा भी बना सकते हो आप, योर पेरेंट्स, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना लो, your parents, parents should be, should be obeyed, third form है ना, ओबेड बाय यू, लगाएँगे क्या बाय यू, लगा सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, शुड आ जाएगा तो बाय यू आप लगा सकते हैं इस केस में, है ना। Your parents should be obeyed by you, तो दोनों तरीके से आप लिख सकते हैं इसको चाहो तो। एडवाइस दी जा रही है तो क्या है, आपके पेरेंट्स को ओबे किया जाना चाहिए आपके द्वारा, तो ये भी एक तरीका है। प्लीज हेल्प मी को कैसे बनाएँगे स्टूडेंट, इसको एक ही तरीके से बनाएँगे, you are requested to help me. देखो थर्ड वाला जो है प्लीज हेल्प मी, इसको क्या लिखेंगे, you are requested to help me, बस खत्म कर देंगे ना यहाँ। अब इसमें क्या हुआ, ओबे योर पेरेंट्स को आपने दो तरीके से बनाया, इस चीज को थोड़ा सा ध्यान में रख लेना।
एडवाइस दी जाती है तो शुड के साथ भी आप बना सकते हो, क्योंकि यहाँ पर ऑब्जेक्ट है, उसको सब्जेक्ट बनाकर इस तरीके से भी आप कर सकते हो। क्लियर है? अब स्टूडेंट ये लेक्चर कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। Okay, thank you very much my dear students.